आज हम बाइण सेवान मेंutos करने वारी बाइण सेवान के ऊपर पहले भी कोश only कर चुके है आज सर्व र술 आर्ग को लेते हुए कुश कोशा कोशel है क्योंकि बहुत सिंपल होता है सवाल होते हैं चलो आज इसको डील करते हैं और देखते हैं कैसे अपने को एप्रोच कर रहा है सरकुलर आर्क कोशन में पहले ही बता चुका हूँ जब भी अपनी इस सब्सक्राइब की बात उती है तो आपने दो बातों का ध्यान रखना है एक तो उसकी डिरेक्शन दूसरा उसका मैगनिचूर फर्मूला याद होना चाहिए और डिरेक्शन पता होना चाहिए ठीक है स्टाट करें देखो यहां मने बोला ओ पॉइंट पे जहां जहां भी नही हार पॉइंट पर ओबिंदू पर मैगनिटिक निकालना मुझे ठीक है अब बात ही है देखा जाए तो करेंट ऐसे फ्लो कर रहा है रेडियस इसका और मुझे बताओ इस कितने पार्ट से पूरे पिक्चर के एक दो ती टोटल मिला कि तीन पार्ट है अब तीन पार्ट है त जीरो होगा क्यों तुम अगर इस वायर को आगे प्रडियूस करो दी आर वेक्टरी तो जीरो है आरषे कर कैब होता है जब किसी वायर से कुछ परपेंडिकलर डिस्टर बीक्टिंट होती है अगर मैं इसके उपड़ी बैड जाउं तो और वेक्तरी तो जीरो हो जाएगा यानि कि अगर मैं इस wire को produce करूँ तो इस wire की line, along the line ही मेरा point ओपर रहा है यानि कि इन दो wire की वैसे वो पे magnetic field कितना होगा, zero होगा इस बात का ध्यान रगना, इन दो wire की वैसे यहाँ पे magnetic field zero होगा और यह बात सुझ में, उसके बाद आपन बात करते हैं, देखो इन दो wire की वैसे यहाँ पे magnetic field हमारी zero आगई, आगई magnetic field zero अब बात करते हैं, कौन सा पार्ट बचा, circular arc का पार्ट बचा अगर तुम्हें formula याद हो, तो किसी भी circular arc की वैसे, center पे जो magnetic field होता है वो होता है, mu not i by 2r, theta upon 2pi, बताया हुआ हूँ कैसे, मैं बताता हूँ कैसे, अब जैसे मैंने बोला, यहाँ पे यह angle कितना बना रहा है तुम अगर गौर देखो, तो यह arc यहाँ पे angle बना रहा है, 180 degree जानी की pipe तो इस arc का यहाँ पे magnetic field होगा, mu not i by 2r, theta, pi upon 2pi यह आगया, direction is must, क्योंकि अपन direction के बिना magnetic field की बात नहीं करते है circular arc की वैसे, मैंने direction देखना बताया है अपना हाथ को इस arc की direction में curl कर लो, देखो किदर आ रहा है अपने हाथ को इस arc की direction में curl कर लो, magnetic field अंदर की तरफ आ रहा है जाने कि minus की cap, सवाल खतम होगा, देखो, कर लो, magnetic field अंदर की तरफ आएगा आई बात समझ में, ऐसे अपन पता करते हैं, circular arc की वज़र से magnetic field बात आई समझ में, circular arc की वैसे magnetic field, अंदर की direction में आ गया इन दो wire की वैसे 0 होगा अगले सवाल के करें बात करूं तो तुम गौर से देखो, यहां पर कितने पार्ट से एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, चार पार्ट, कुल चार पार्ट है अब मुझे यह बताओ, यहां इसकी और इसकी वैसे यहां पेटी फिल किता होगा ओवियस सी बात है, 0 होगा, same logic यह मैंने पहले दिया है यह wire की line में ही यह point O है तो इस wire से इस O का perpendicular distance 0 तो होगा इस wire से इस O का perpendicular distance 0 होगा यानि कि magnetic field इनकी और इनकी वैसे यहां पेटा होगा, 0 होगा यानि कि magnetic field आप 2 की वैसे होगा, एक तो इसकी वैसे और इसकी वैसे, direction का देख लें, देखो, जिस direction में current है उस direction में हाथ को करल कर लो, magnetic field अंदर की दरफ आई यहां देखो, यहां भी magnetic field अंदर की दरफ आई यानि कि दोनों की वैसे जो magnetic field आ रही है दोनों wire की वैसे जो magnetic field आ रही है वो अंदर की दर फाड़ी है, मतलब कोई टेंसन लेने की बात नहीं है, अब मैं तुमसे एक बात पूछू, यह तो 90 है, यानि कि यह आर्क सेंटर पे πाई बाई टू एंगल बना रहा है, यह आर्क सेंटर पे कितना एंगल बना रहा है, 2 पाई माइनस पाई बाई टू, यान इसकी बात कर रहा हूं मैं, 2 आर, आर बोले तो ए, थीटा, थीटा कितना है, 3 पाई बाई बाई टू, डिवाइड़ बाई टू पाई, थीटा अपाउन टू पाई, डिरेक्शन अंदर के तरफ, माइनस किल क्या तो, सवाल खतम, similarly मुझे बोला, बी टू वेक्टर बताओ, म्यू नॉट आई, अपाउन टू आर, आर कितना है, 2 ए, आर कितना है, 2 ए ही तो आर है, आर कितना है, 2 ए ही तो है, रेडियस देखो इस वाले का, 2 ए, थीटा, थीटा बोले तो कितना, पाई 2, अपाउन, 2 पाई डारेक्शन किदर, अंदर, माइनस कि, क्या, बी नेट कितना आ गया, बी नेट आ गया, जब दोनों को तुम एड़ कर दो गया, याने के, बी वन वेक्टर प्लस, बी टू वेक्टर, यही मेरा बी नेट आ गया, तरीका समझे कैसे करना है, पहली बात तुम है फर्मूला याद होना चीए, दूसरी बात फर्मूला को अपलाई कैसे करना ये पता होना चीए, ये दो बाते जब तक पता तुम्हें नहीं होंगी, तुम सवालों को एटेम्ट नहीं कर पाऊगे, इसलिए इन दो बातों का बिल्कुल ध्यान रखो, तभी सवाल तुम कर पाऊगे, वरना सवाल नहीं कर पाऊगे, आर्जी ये बात समझध में छलो इसकी बात कर ले, देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पी दिया हुआ है, अब एक बात बताओ, ये दो वायर कैसे हैं, सबसे पहली बात हो, तुम्हें ये समझ में नहीं आए यह दो ओए अखिर है कैसे मैं समझा रहा हूं कैसे है यह दू है एक्चुलीय वाइड़ में करेंड इंटरी ले ठ आ है यह जै ещё आ हुआ अनि पिक्वे क्षर है कि एक्षुली यह दू आयर ऐसे है यह है यह दो वाइड ऐसे न कि किसी angle पे हैं इस plane में नहीं है दिखाने के लिए Z axis में आसा बनाया वन एक्टलीन में Z axis किया खुता है आउट बोर्ड ऐसा होता है एक wire में current ऐसे flow कर रहा है दूसरे wire में current flow ऐसे निकल रहा है तो एक wire में current किस plane में है x y plane में है यह wire z में अंदर की तरफ माइनस जैड में और यह isa कुछ है picture मुझे magnetic field आपए बतानी है तिक एक कड़कर हार ceremony करते हैं और फिर enser लिखेंगे ठीक है पहले मैं आरत वाले की बात करता हूं आइक वाले के अगर बात इसक्र b1 कोई लफड़ाइं यह मेंगेति पिल अंदर के तरफ है आई बासल में अगर मैंगेटिक फिल अंदर के तरह तो किता होगा भी मिनूनोट आई अपन 2R सीटा है यहां पे पिद प्वाई अपन 2पाई अंदर की तरफ है इसलिए माइनस के काम तमाम हो गया तो हमने इस वह इस वाईर के निकाल लिया, अभी मेरे पास दो एलीमिंट बचा हूआ है, एक वाईर जो ऐसे आंदर के तरफ आ रहा है, और एक वाईर जो बाहर के तरफ जा रहा है, जेड एक्सिस में ऐसा, अब देखो मैं इस वाईर की बात करेंट हो, में four fingers R की डारेकशन में palm का perpendicular देगा Magnet field , जाने की दिरेकशना अब इसकी बात कर ले इसा रिए इसके जो करेंट बाहर के तरफ निकल रहा है अंगू आकरेंट की डारेकशन में four fingers O की डारेकशन में Magnetic field नीचे की तरफ ही आ रही है यहाना कि दोनों की वजह से magnetic field नीचे की तरफ आड़ी है और दोनों कैसा wire है दोनों है semi-infinite wire और semi-infinite wire जो magnetic field होता है वो होता है mu naught i upon 4 pi d मैं पहले ही बता चुका हूँ semi-infinite wire का जो magnetic field होता है वो होता है mu naught i upon 4 pi d जहाँ पे d जो होता है वो होता है perpendicular distance जो कि यहाँ पे r है यानि कि B2 की अगर मुझसे कोई बात किया देखना B2 की बात किया Mu naught I upon 4 pi D यानि कि यार into 2 दोनों का direction नीचे के तरफ इसले into 2 कर दिया direction नीचे के तरफ यानि कि minus J cap vector addition तो कर सकते हो B1 B2 का vector addition तो कर सकते हो काम हो गया यह आ गया मेरा magnetic field किसकी वैसे उन दो picture की वैसे अगले सवाल की बात कर ले है अगला सवाल देखो क्या दिया हुआ है 2 circular आरके मुझे ओ पर magnetic field बता नहीं अरे बकवास सवाल है क्या करें कितने part हैं 1 2 3 4 4 पार इसकी और इसकी वैसे आप magnetic field 0 इसकी वैसे आप magnetic field 0 क्यों 0 तुमने बला ऐसा क्यों 0 क्यों जाएगा अरे भाई इसको प्रड्यूस करो आगे यहीं से तो पास हो रहा है जो लॉजिक मैंने पहले और दूसे सवाल में दिया था वही लॉजिक तो यहां है इसकी और इसकी वैसे magnetic field 0 सिर्फ दो की वैसे इसकी वैसे दूसरा इसकी वैसे क्या पक्वास है सिंपल सी बात है डेक्शन देख लो इसकी वैसे अंदर और इसकी वैसे भी अंदर यानि कि मैं अगर बीवन की बात करूं बीवन इसकी वैसे बात कर लो Mu naught I upon 2R Radius कितना है? 2R है 2 times of 2R Theta Pi Direction अंदर के तरफ Minus K cap Similarly P2 vector बढ़ाबाद Mu naught I upon 2R Theta upon 2 Pi Pi upon 2 Pi Direction कि तरफ अंदर के तरफ जाने की Minus K cap दोनों को add करोगे तो तुम्हान knit magnetic field आजाएगा बिल्कुल सिंपल आई बास में approach कैसे करना हो इसको देखो formula याद करना है direction का रहान रखना है और फिर सवाल नहीं बनने का तो कोई chance ही नहीं है सवाल बनना ही बनना है आड़ी यह बास में current कैसे इंट्री मार रहा है यह Z axis है बने बता है आभी पीछे सवाब में यह X is Z axis है current ऐसे इंट्री मार आ ऐसे यह current ऐसे इंट्री मार रहा है और यह वाय नीचे है कितने element हो गए एक, दो, ती तीन element हो गए अब मेरे पास तीन element है बहुत बढ़िया मेरे पास एक, दो, तीन मेरे पास तीन element है ठीक है क्या लख वड़ा है टेंशन के लेना है तीन element का मुझे magnetic field calculate करना है ठीक है इस वाले कि अगर बात करें तो current अंदर के तरफ अंग उठा current की direction में 4 finger O की direction में ये आगया magnetic field नीचे के तरफ नीचे के तरफ है मतलब इस wire का जो B1 होगा semi-infired wire का magnetic field किता होता है mu naught I upon 4 pi D यानि कि mu naught I upon 4 pi D D radius R मालू R direction नीचे के तरफ minus J क्या काम तमा similarly B2 R की वैसे लेलू current ऐसे flow कर रहा है अंदर की तरफ अंदर की तरफ current यानि की R की वैसे mu naught I upon 2R theta pi upon 2pi direction अंदर की तरफ minus की gap अब इसकी बात कर ले है आखडी wire की आखडी wire की अगर बात करो दो दो किता सिंपल है आखडी wire की तरह दीचे की तरफ magnitude निकाल नहीं मुझे आड़े यू चूट क्यों में निकाल लेंगे टेंशन की लेड़ा है करेंट निचे के तरफ आड़ के तरफ इदर फोर फिंगर अंदर देखो अंदर के तरफ आ रही है यह भी तो minus की gap आ रही है तो ठीक है B3 is equal to semi-infin i mu not i upon 4 pi d d बोले तो आड़ direction अंदर के तरफ जाने की minus की gap यहां से हम इसका magnetic field निकालके fake देंगे कोई लफडे की बात ही नहीं है कैसे magnetic field निकालना है आड़ी यह बात समझ में यह चाड़ों figure का हमने magnetic field calculate कर लिए suppose मिरे दिमाग में एक picture और रहा है चलो उसका भी कड़ी लेते हैं इसपत बदेंगे अपने को किने कमें बोले तो तीन ऐक अंदर के तरफ घुषता हूआ थीसरा बाहर की तरफ यहां से निकलता हूँ यहां से ऐसा क्या होगा यह क्या टेंशन है इसकी वजय से स्कील जदेखो वाया अंदर के तरव घुशी रहा है वाय तरव खाट है वाय के तरव ठोट व क्व almighty चरम लाओ के तरफ नीचे कीज़र सेमि इन ऩहीं जो मुफ मोई नॉट आइपोनन पाइण ड्यू आठ आदर एकसन नीचे के तरफ जाने की माइनस जे कैप काम तमाम हो गया इसकी वैसे देखो हाथ करल करो अंदर की तरफ आड़ा है अंदर की तरफ आड़ा है याने की लगान हो एड़ा है अंदर की तरफ होगा कितना होगा जाने की बीटू इसे लिए ु? अंदर की तरफ आगिया माइनस की इसकी वैसे बात कर रहेते अभी देखा इसकी वैसे नीचे आया इसकी जेंविक दरके दो आई यह वायर भ inj Out यह वायर कहां पर यह वायर जो है वह ऐसे निकल रहा है आड़ उपर के तरफ इस वायर के लिए आड़ कि दर आड़ अंगूटा इसकी डारेक्शन में आड़ उपर के तरफ इधर के तरफ माइनस आई कैप भी तरी से मीन वानाइट म्यू नॉट आई अपर फॉर पाइड डी डी बोले तो आड़ डारेक्शन माइनस देखो जे में भी आगया के में भी आगया आई में आगया जब भी रिजल्टेंट निकालना होगा तो सब को एहड करोगे मैंने स्कॉर प्लस बी स्कॉर प्लस सी स्कॉर कर दोगे तो में चुड़ा जाएगा यह सारी बात हैं हमने मैंने इक फिल्ड और उसकी डिरेक्शन की बात की अगली लेक्चर में आप और और बी बात ही करेंगे कुछ नए-ने सवालों को भी हल करेंगे फिरहाल तो इस लेक्चर क को यहीं पर करते हैं मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए